हेलो दोस्तों, good morning, welcome to electronic study YouTube channel. आप सभी को नमस्कार। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे एक लेटर, यहाँ पर एक जन सुनवाई किसके द्वारा की गई है, जन सुनवाई किस संदर्भ में की गई है, किससे की गई है, उन सभी के बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे। कुल मिलाकर के जब आप बात करते हो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर के, तो वह आपकी अब कंप्लीट हो चुकी है। ऐसे में एक नई भर्ती को सृजित करने के लिए आप यहाँ पर विषय या सब्जेक्ट देख पा रहे होंगे। डीएलएड बीटीसी प्रशिक्षण पूर्ण कर चुके प्रशिक्षकों के लिए नई शिक्षक भर्ती सृजित करने के संदर्भ में ये लेटर जो है वो लिखा गया है। वीडियो पर आगे चलने से पहले आप लोगों को मैं बता दूं, सुबह 10 बजे CTET UPTET की लाइव क्लास होती है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनके बारे में हम बात करते हैं। शाम को 7 बजे आपकी क्लास आती है, लाइव क्लास शिक्षक भर्ती 2021 के लिए, आप उससे भी ज़रूर जुड़ें। टेलीग्राम चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी है, अगर आप उससे जुड़ते हैं तो PDF Files आपकी जो Videos की Links हैं, इंपॉर्टेंट न्यूज़ वहाँ पर भेज दिया जाता है। बात कर लेते हैं इसके बारे में। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि आपको उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में पहले लिस्ट पर नियुक्ति पत्र बांटकर बेसिक को नए शिक्षक देने की बधाइयाँ। मतलब मैं आपको एक बहुत ही एक काफ़ी कुछ पॉइंट्स इसमें जो है वो इंक्लूड किए गए हैं। आपको मैं शॉर्ट में इन चीज़ों को बताए दे रहा हूँ। ये तो आप समझ गए होंगे कि किसको लिखा गया है। माननीय मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश शासन लखनऊ को, यहाँ पर माननीय विधायक जी कप्तानगंज विधानसभा क्षेत्र बस्ती, वहाँ से। और कुछ और चीज़ें हैं यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। सीए चंद्र प्रकाश शुक्ल जी हैं, ये विधायक भाजपा। आप ये भी पूरी चीज़ आप आपके सामने है, आप आराम से इसे पढ़ सकते हैं। यहाँ पर जो प्रयास किया जा रहा है, जो डीएलएड संघ है, डीएलएड 17 बैच को लेकर के बात करते हो आप, डीएलएड 18 बैच को लेकर के बात करते हो, उसके हित में काम करने वाले आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि महोदय कृपया श्री विकास सिंह डीएलएड 2017 बैच के संलग्न प्रार्थना पत्र का दिनांक 26 नवंबर 2020 का अवलोकन करने की कृपा करें, जिसमें उन्होंने जिसमें इन्होंने डीएलएड बीटीसी प्रशिक्षण पूर्ण कर चुके प्रशिक्षकों के लिए शिक्षक भर्ती सृजित किए जाने हेतु बिंदु 1 से 7 तक बातों का उल्लेख किया है। यही सारी बातें इसमें पूरे में दी हुई हैं। तो पूरी तरीके से जो यहाँ पर विकास जी को लेकर के बात कर लो आप, यहाँ पे मैं आपको दिखाई दे रहा हूँ, कुछ पिक्स भी हैं हमारे पास में। आप रजत जी को लेकर के बात करो, रामानुज दुबे जी हैं इसमें, आप अभिषेक जी को लेकर के बात करो, सारे के सारे ऐसे में प्रयासरत हैं, प्रयत्नशील हैं कि किस तरीके से एक नई भर्ती, जो एक नई शिक्षक भर्ती है उसका आगाज़ हो, उसके बारे में जो है सरकार सुने या फिर उसको लेकर के आगे बढ़े कि हाँ ठीक है, इतने पदों को जो है वो सृजित किया जाना है। तो आप लोग भी पूरी तरीके से तैयार रहिए, अपने स्तर पर आप कुछ भी अगर कर सकते हैं तो वह भी आप ज़रूर करिए। ऐसे में यहाँ पर ये पूरा वही लेटर है जो इस समय आपके सामने है। ये सारी चीज़ें जो उसमें पॉइंट्स बताए गए हैं, जो उसमें पॉइंट्स लिखे गए हैं, और जन सुनवाई थ्री बाई फाइव करके आप इसे देख भी पा रहे होंगे।
तो आप भी पूरी तरीके से तैयार रहिए, अपने आप को तैयार रखिए। यहाँ पर चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं उससे जुड़िए पूरी तरीके से, क्योंकि आपके 14 सब्जेक्ट्स हैं, उनको कंप्लीट करने में समय लगेगा। अचानक से कुछ भी नहीं होने वाला। CTET UPTET में आपके केवल 5 सब्जेक्ट होते हैं, शिक्षक भर्ती में 14 सब्जेक्ट हम सभी लोगों को कंप्लीट करने हैं। हमें कंप्लीट करना है, आपको पढ़ाना है और आपको कंप्लीट करना है, आपको एग्जाम देना है। तो पूरी तरीके से बने रहिएगा इलेक्ट्रॉनिक स्टडी के साथ में। मिलते हैं आपसे एक और वीडियो में। Thanks for watching.